नमस्कार, InsiderLive देख रहे हैं आप। बिहार में जमीन सर्वे का काम 20 अगस्त से शुरू हो गया। इस, इसके बाद अपने जमीन का रिकॉर्ड आप ऑनलाइन भी देख सकते हैं, डिजिटलाइज तरीके से देख सकते हैं। अब इसके लिए राजस्व एवं भूमि सुधार के मंत्री डॉक्टर दिलीप जायसवाल ने बड़ा कदम उठाया है। बता दें आपको कि अब दिलीप जायसवाल ने अधिकारियों को जल्द से जल्द सभी जमीन के दस्तावेजों को डिजिटल करने का आदेश दे दिया है। इसमें जमाबंदी पंजी, खतियान समेत 36 तरह के जमीनी कागजात शामिल हैं। मंत्री जायसवाल ने अधिकारियों से कहा कि वो सभी कागज कागज को अच्छे से स्कैन करें और उनकी क्वालिटी की जांच भी करें। अभी तक बिहार में जितने भी जमीन के कागज हैं उनमें से आधे से ज्यादा कागज डिजिटलाइज किया जा चुका है। बाकी बचे कागज को भी जल्द ही डिजिटलाइज कर दिया जाए। अभी बहुत से जमाबंदी पंजी ऑनलाइन नहीं है, इससे लोगों को अपनी जमीन का काम करवाने में बहुत दिक्कत हो रही है। जब सारे कागजात डिजिटल हो जाएंगे तो उन्हें भू अभिलेख पोर्टल पर मुफ्त में देख सकेंगे। विभाग के सचिव जय सिंह ने बताया कि सभी जिला अधिकारियों को इस बारे में पत्र लिखकर बताया गया है। उन्होंने कहा कि सभी जमाबंदी पंजी के पन्नों को स्कैन करके अपलोड किया जाए। स्कैनिंग और डिजिटलाइजेशन से पुराने कागज खराब होने से बच जाएंगे। साथ ही लोग आसानी से कम पैसों में इन कागज की कॉपी जो है अपने फोन में देख सकते हैं और कॉपी भी ले सकते हैं। वहीं बता दें कि सचिव ने 22 जिलों के डीएम को पत्र लिखकर कहा कि जहां जमाबंदी पंजी स्कैन नहीं हुई है उन्हें जल्द से जल्द स्कैन कराया जाए। सभी अंचल अधिकारियों को यह जिम्मेदारी दे दी गई कि वो अपने अपने जिले में जाकर ऐसा काम करें और उनकी क्वालिटी की जांच करें। इसके अलावा जिला अभिलेखागार, भूमि सुधार उप समाहर्ता कार्यालय, भू अर्जन कार्यालय और अपर समाहर्ता कार्यालय को भी कागज की क्वालिटी की जांच करने को कहा गया। स्कैनिंग का काम हरियाणा की एक company Mauritius capital business system Pali Gurugram को दिया गया है और उसके बाद स्कैन करने के बाद ये सभी कागज जो है वो ऑनलाइन डिजिटलाइज हो जाएंगे ताकि लोगों को काफी आसानी हो। फिलहाल इस खबर के लिए इतना ही। जुड़िए अपने चैनल के साथ, अपनी राय रखिए। बहुत बहुत धन्यवाद।